नमस्कार दोस्तों, मैं BRAJMOHAN MOURYA और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। साथियों, जब से केंद्र में बीजेपी सत्ता में आई है तब से MODI सरकार अपनी हर योजना और नीति को जनता के सामने और बीजेपी की खुद की IT cell के माध्यम से ऐसे पेश करती है मानो नरेंद्र MODI भारत के नहीं बल्कि अमेरिका के प्रधानमंत्री हों, जो कि भारत में जन कल्याणकारी योजनाएं बनाकर भारत के ऊपर कोई एहसान कर रहे हों। चाहे उज्ज्वला योजना हो या जनधन खाता योजना, आयुष्मान भारत योजना हो या कौशल विकास योजना, इनका जमीनी स्तर पर कोई लेना देना नहीं है। मतलब साफ है, भले ही इन तमाम योजनाओं का भाजपा सरकार द्वारा खूब प्रचार प्रसार किया जा रहा हो, लेकिन इन तमाम योजनाओं से आम जनता को कोई खास फायदा नहीं मिला है। उज्ज्वला योजना की ही बात कर लीजिए, इस योजना को जनता के सामने ऐसे पेश किया गया मानो MODI सरकार गरीबों को फ्री में एलपीजी सिलेंडर दे रही है, लेकिन HAKIKAT यह है कि सरकार ने गरीबों को सब्सिडी के माध्यम से पूरे पैसे वसूले हैं। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि आज मैं MODI की विभिन्न योजनाओं के प्रचार प्रसार की बात क्यों कर रहा हूं, तो साथियों आपको बता दूं, आपको मालूम होगा कि यूक्रेन में फंसे भारतीयों को स्वदेश वापस लाने के लिए सरकार ने जो भी कदम उठाए उनका GODI MEDIA और भाजपा की IT cell ने खूब बड़ा चढ़ाकर प्रचार प्रसार करके भाजपा को विभिन्न प्रदेशों में हो रहे विधानसभा चुनावों में उसका राजनीतिक फायदा देने की कोशिश की जा रही थी। साथियों, ऐसा ही एक प्रचार प्रसार का मामला सामने आया है जिसमें भारतीयों को पोलैंड की सीमा में बिना वीजा के घुसने के पीछे MODI की नीतियों को बताया गया है। मतलब हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र MODI जी के रहमो करम से ही यूक्रेन में फंसे भारतीयों को पोलैंड ने सहायता की और बिना वीजा के उसने भारतीयों को अपने देश में घुसने दिया। मगर बीजेपी की IT की सेल की हवा RAJSTHAN पत्रिका ने निकाल दी है। पत्रिका अखबार ने बीजेपी IT cell के उन तमाम दावों को पोलैंड भारत का इतिहास बताकर धूमिल कर दिया है। पत्रिका अखबार ने क्या छापा है, आइए आपको बताते हैं। जामनगर के महाराजा ने की थी मदद, पोलैंड ने भारतीयों को बिना वीजा इसलिए घुसने दिया। यूक्रेन से जान बचाकर भागने वाले भारतीयों को पोलैंड ने बिना वीजा अपने देश में स्वागत किया। इसकी वजह यह है कि दूसरे विश्व युद्ध के दौरान सैकड़ों पोलैंड वासियों को भारत के जामनगर के तत्कालीन महाराजा ने शरण दी थी। उस समय शरणार्थी सोवियत रूस की मार से बचने के लिए एक जहाज से कई देशों में शरण मांगते हुए 1942 में भारत पहुंचे। तत्कालीन महाराजा दिग्विजय सिंह ने जामनगर के पास बालछड़ी गांव में इन्हें बसाया। इनकी बस्ती का नाम तब गुजरात का छोटा पोलैंड पड़ गया था, इसलिए सिंह को पोलैंड के सबसे बड़े पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया। तो देखा साथियों, क्या कुछ छापा है पत्रिका अखबार ने, आगे क्या लिखा है ये भी मैं बता देता हूँ। पोलैंड के शरणार्थियों का जहाज रोजी नामक बंदरगाह पर उतरा। यह लोग करीब 9 साल तक वहां रहे। पोलैंड की सरकार इसे अपने ऊपर ऋण मानती है।
इसलिए बदले में पोलैंड ने भारतीयों को बिना शर्त सुविधा प्रदान की थी। देखा साथियों, पोलैंड का साफ साफ कहना है कि वो अपने ऊपर भारत सरकार का ऋण मानती है, क्योंकि जिस प्रकार से द्वितीय विश्व युद्ध में भारत ने उनके शरणार्थियों की जान बचाई, इसके लिए पोलैंड वासी अपने आप को हमेशा भारत का ऋणी समझते हैं। और यहाँ क्या चल रहा है, यहाँ सोशल मीडिया पे कुछ भी वायरल किया जा रहा है। और आगे क्या लिखा है, आइए जानते हैं। इसके बदले में पोलैंड ने भारतीयों को बिना शर्त सुविधा प्रदान की है। दिग्विजय सिंह महाराजा रणजीत सिंह के भतीजे थे, जिनके नाम से देश में क्रिकेट प्रतियोगिता आयोजित की जाती है। उन्होंने 1935 में सिरोही की राजकुमारी कंचन कुंवरबा से शादी की थी। तो देखा साथियों, इस खबर के पीछे क्या लॉजिक निकला। आपके सामने GODI MEDIA और IT cell द्वारा किस तरह से खबरों को पेश किया जाता है, इसे जानकर शायद आप हैरान होंगे, लेकिन हैरानी की बात नहीं है। जब एक एक खबर का खंडन किया जाएगा तो हर खबर के पीछे कोई ना कोई लॉजिक जरूर रहता है, जिसका MODI और उनके भक्तों का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं होता है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ. नमस्कार।